दोस्तो नमस्कार Chamcash बिजनस को करने के लिए आपको Chamcash अपने मुबाइल में किस तरह से इंस्टोल करनी है और साइन अप किस तरह से करना है और चैलेंज किस तरह से कंप्लीट करना है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सबसे पहले Google Play Store में Chamcash को सर्च किजिए Chamcash को सर्च करते ही आपके सामने ये स्क्रीन आएगी वहाँ पर इंस्टोल का बटन है इंस्टोल के बटन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको असेप्ट करना है असेप्ट करते ही डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी जैसे ही Chamcash की डाउनलोडिंग कम्प्लीट हो जाएगी आपकी अप्लिकेशन इंस्टोल हो जाएगी इंस्टोल करते ही आपको अप्लिकेशन को ओपन करना है Open करते ही आपके सामने पहली स्क्रीन आएगी जहां पर आपको Sign Up के लिए पूछे जाएगा आपका Champ Cash में अकाउंट नहीं है इसलिए आपको Sign Up करना जरूरी है तो आप Sign Up with Champ Cash पर क्लिक करेंगे इस से अगली स्क्रीन पर आपको अपने पूरी डिटेल्स देनी होगी नाम, email id, password, date of birth और अपना mobile number आप लोग जैसे ही ये सभी डिटेल्स को complete कर लेंगे उसके बाद आपको Proceed बटन पर क्लिक करना है Proceed बटन पर क्लिक करते ही अगला step आपको बहुत जरूरी है अपनी sponsor की ID डालना यहाँ पर आप अपने sponsor को phone करके पूछेंगे कि आपकी ID कै है या आपको अगर link मिला गया तो वहाँ पर sponsor ID दी होगी इस ID को डालते ही आप submit बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने challenge आएगा इस challenge को आप लोगों ने accept करना है Proceed further पर क्लिक करना है तो आपके सामने सभी applications challenge में दिखाई देगी सबसे पहला आपको क्या काम करना है सबसे पहला यह top पे एक audio दिया हुआ है इस audio को ध्यान से सुनना है इस बटन पर क्लिक करना है दो मिनट का यह audio है इस audio को सुन कर ही आप अगला step आप करें जैसे जैसे यह सभी applications आपको दिख रही है इन सभी applications को एक एक करके install करते जाना है और एक एक मिनट तक दो दो मिनट तक जो भी निर्देश दिये गए है अगले page पर उसको follow करते जाना है अगर आपको registration के लिए बोला है तो register भी करना है जैसे कि मैं यह application को install करता हूँ देखे इस application में निर्देश दिया गया है install UC browser, open it for 2 minutes, don't uninstall before 10 days तो यह rules आपको follow करने है और further फिर install पर click करना है install पर click करते ही आप UC browser mini पर redirect हो गए है अब आपको यह application install करनी है accept करनी है जैसी application install होगी आप लोगों के सामने एक pop-up दिखेगा इस pop-up में यह निर्देश दिया होगा कि आपको यह application proceed करनी है आगे तो आप proceed पर click करेंगे proceed पर click करते ही यहाँ पर timer शुरू हो जाएगा और आपको जितना time दिया गया है timer में उतने time तक उस application को देखना है इसमें आप कुछ भी देख सकते हैं देखिए अब आपका timer खतम होने जा रहा है जैसे आपका timer खतम होगा वैसे आपके सामने एक और pop-up खुलेगा कि आपका task complete हो चुका है और आप proceed पर click करेंगे proceed पर click करते ही आपको champ cache application पर दुबारा सा बेज दिये जाएगा और आपको अपना अगला task complete करना होगा देखिए हम लोगों ने UC mini को install किया था install करते ही open करते ही यहाँ पर done लिखा आ गया इसी तरह से हमें सभी applications को एक करकर install करना है जिस application में register के लिए बोला गया है उस application में आप लोगों को registration भी करना है देखिए दोस्तों जैसे ही आप सभी apps install कर लोगे अभी मैंने सभी applications install नहीं की है यह सभी applications के आगे done लिखा हुआ जाएगा अब इनी सभी applications में किसी एक applications को छोड़ दी सकते हैं अब मैं सभी applications install करने जा रहा हूँ और जैसे मैं सभी application install करने के बाद champ cache को open करूँगा तो मुझे great screen दिखेगी और मेरा challenge complete हो चुका होगा और मेरा dashboard जो है active हो चुका होगा अब मैं सभी application install कर चुका हूँ अब मैं champ cache खोलूँगा जैसे ही मैं champ cache खोपन करूँगा तो मेरा dashboard जो है unlock हो चुका है देखे यहाँ पर आपका नाम आएगा आपकी refer id दिखेगी आपको आपने आज earn more से कितनी earning की है main आपकी total कितनी earning है total आपकी कितनी earn more से earning है और total main earning कितनी है